ऊपर वाले के न्याय की चक्की धीमी जरूर चलती है, लेकिन ये ध्यान रखना ये पिसती बहुत अच्छे से है। देश विदेश से देख रहे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं mohit kamal shrimali, आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल में। और 15 November 2024 को शनिदेव मार्गी के इस विशेष एपिसोड में, यह एपिसोड आपकी राशि पर, आपकी नाम राशि है, आपके मून साइन पर बेस्ड रहेगा। यह तो हम सभी जानते हैं कि समस्त प्राणियों के जीवन पे ब्रह्मांड में स्थित नवग्रहों का प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है और शनि एकमात्र ऐसे ग्रह हैं जो किसी भी व्यक्ति को सड़क पर से उठा करके महलों में पहुंचा दें तो किसी को भी महलों से सड़क पर। अब शनि किसी जातक पर अपनी शुभ दृष्टि डालता है तो उसका भाग्य संवार देता है, दुर्भाग्य को भी सौभाग्य में बदल देते हैं। अब शनि देव के बारे में कहा जाता है कि मनुष्य ही नहीं बल्कि देवता भी इनसे घबराते हैं। तो ऐसे ही अति भयंकर महाप्रलयंकारी विनाश के प्रतीक शनि देव की आपकी राशि पर क्या स्थिति रहेगी, यही समझने का प्रयास करना है। 15 November 2024 से शनि कुंभ राशि में वक्री से मार्गी स्थिति में हो जाएंगे। आपकी वृषभ राशि से नवम और दशम भाव के स्वामी शनि दशम भाव में वक्री से मार्गी होने जा रहे हैं और आपके लिए यह लाभदायक सिद्ध होगा। ज्योतिष का सिद्धांत यह बताता है कि क्रूर ग्रह अगर वक्री हो तो अति क्रूर बन जाता है। तो यहां पे यही अति क्रूर ग्रह अब क्रूर अवस्था में आने वाला है, अपनी क्रूरता में कुछ कमी जरूर लाने वाला है। अब ऐसे में आप वृषभ राशि वालों के लिए शश नामक महापुरुष राजयोग बन रहा है। इससे राजनीतिक क्षेत्र में वर्चस्व बढ़ेगा, व्यापारियों को काम में तेजी का अनुभव होगा, शानदार कमाई होगी, भूमि, भवन, वाहन की प्राप्ति संभव होगी। आप अगर साइड में कुंडली देख सकते हैं तो आपको शनि की अवस्था यहां पे देखने को मिलेगी और दृष्टि अवश्य ही देखने को मिलने वाली है। कुंडली को साइड में ध्यान से देखते रहिएगा। टेंथ हाउस में रहने से सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है कि आपको कैरियर में ट्रांसफर हो, प्रमोशन हो, उन्नति, प्रोग्रेस ये लेकर के आने वाले हैं। जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार की प्राप्ति देने वाले हैं, ये संभावना बनेगी। और पिताजी से अब सहारा जो है, सपोर्ट जो है, ये किसी वित्तीय या व्यापारिक मामले में जरूर मिलेगा अगर आप अपेक्षा कर रहे हैं तो, एक्सपेक्ट कर रहे हो तो। खास तौर पे जो नौकरी कर रहे हैं और ऑफिस पॉलिटिक्स के शिकार बन गए थे, सीनियर्स आपको बार-बार जलील कर रहे थे, सीनियर्स नौकरी से निकाल देने का प्रयास कर रहे थे, या कोई भी काम संपन्न करने पर ख्याति प्राप्त नहीं हो रही थी, अब यह बीते दिनों की बात हो जाएगी। आपकी काबिलियत है, आपका हुनर जो है, इसका परचम लहराएगा।
पेरेंटल प्रॉपर्टी या ये कहा जाए पैतृक संपत्ति से संबंधित विवाद में कुछ हद तक यहां पर राहत मिलेगी, या ये कहा जा सकता है कि कॉम्प्रोमाइज करके आपसी समझ से इस मैटर को आप सुलझा लेंगे। ऐसे ही समय में एक हाथ पैसा कमाएंगे तो वहीं अनएक्सपेक्टेड खर्चे भी उभरते होंगे, ये भी यहां पे बढ़ने वाले हाथ में हाथ डाले आगे बढ़ जाएंगे। तो कभी मशीनरी ब्रेकडाउन को लेके परेशान है तो कभी फिजूल खर्च को लेके परेशान है। अब यहां ये सावधान करना चाहूंगा कि सरकारी नोटिस जो है ये प्राप्त हो सकता है, फाइन जो है ये भारी भरना पड़ सकता है। भूमि भवन वाहन की प्राप्ति संभव तो हो रही है। यहां छोटा सा सुझाव देना चाहूंगा, ये प्रैक्टिकल है। खर्च तो आपके बढ़ने ही वाले हैं, अनएक्सपेक्टेड चाहे कहिए या एक्सपेक्टेड कहिए, कर्ज के बोझ में इस समय में दबना होगा ही। उसकी दिशा जो है वो निर्धारित कर सकते हैं। ये प्रैक्टिकल नॉलेज है, खुद ने अप्लाई की हुई है, मैंने, मेरे पिताजी ने, मेरे दादाजी ने, हर किसी ने इस प्रिंसिपल को अप्लाई किया है और इसी के कारण आज हम जहां हैं वहां पर हैं। आपको भी ये एडवाइस देता हूं, जो कर्ज की दिशा है उसको बदला जा सकता है। ये खर्चे लोन की किस्त चुकाने की तरफ आप इसका रुख कर सकते हैं, तो इसी बहाने एक प्रॉपर्टी का इजाफा भी हो जाएगा, यानी भूमि भवन में इजाफा हो जाएगा और आप पर यह निर्भर करेगा कि आप इस दिशा में आगे बढ़ें या ना बढ़ें। कर्ज है, जो अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस हैं, उसको दिशा अगर मोड़ दोगे तो फायदा अपने लिए बना लोगे, या तो फिर फिजूल खर्च करके पैसे को आग लगाते रहोगे। स्टूडेंट्स अगर हैं तो हॉस्टल या स्कूल से संबंधित कोई फाइन को लेकर के घर परिवार को यहां पे बुलाया जा सकता है या उन तक लेटर पहुंच सकता है। आमतौर पे सभी जातकों को किसी लेट पेमेंट फी का भुगतान नॉर्मली करना ही पड़ने वाला है। अब ऐसे समय में भाग्य का साथ मिलेगा, भाग्य के अनुरूप आपके कार्य जो है वो खासतौर पे सिद्ध होने शुरू करेंगे। दाम्पत्य जीवन में जो डिस्टर्बेंस के साथ साथ में आपके बिजनेस पार्टनर के साथ में रिलेशन है उसमें कुछ खटास देखने को मिल सकती है। जो विस्तारवादी, जो एक्सपेंशन ग्रोथ है, जो ये सोच है आपकी, इस पे कुछ समय के लिए रोक जरूर लगने वाली है, पर सूझबूझ के साथ में कोई ना कोई रास्ता जो है इसके कारण आप अवश्य निकाल लेंगे। ये मेरा आपको लेकर के, आपकी राशि को लेकर भरोसा है। आप इस समय में विदेश यात्रा करना चाहते हैं, आपके लिए सबसे ज्यादा अच्छा समय सिद्ध हो सकता है। वीजा के लिए अगर अप्लाई करने वाले, वीजा के लिए फाइल लगाने वाले, खासतौर पे यूएस वीजा के लिए अक्सर लोग फाइल लगाते हैं, अप्रूव नहीं होती, डिक्लाइन हो जाती है, रिजेक्ट हो जाती है। इस समय में अपनी उस वीजा के लिए फाइल लगा के देख लीजिए, समय अच्छा है, वीजा मिल सकता है। अब विवाह उपरांत ससुराल पक्ष से सामंजस्य बिठाने में परेशानियां थी तो वो सुलझेंगी। अटका हुआ पैसा आप तक अपना रास्ता जरूर खोज लेगा।
ये हमने सिर्फ सतह को खरोचा है। पूरी तरह से समझने के लिए कि Shani Margi का प्रभाव आप पर क्या होगा, वो तो आपकी कुंडली देख करके ही सटीकता से बताया जा सकता है। आप इस चैनल पर अगर नए हैं, पहली बार मुझे देख रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी ही और जानकारी आपको हमेशा मैं देता रहूंगा। और हां, बेल आइकन जो है उसको जरूर दबा दीजिएगा। जैसे ही नई जानकारी इस चैनल पर उपलब्ध होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आपकी कुंडली के विषय में अगर आप चर्चा करना चाहते हैं, गहराई से आने वाले समय को समझना चाहते हैं, कोई बड़ा फैसला लेने वाले हैं, तो समय रहते इन फोन नंबर्स पे संपर्क करके अपना अपॉइंटमेंट जरूर ले लीजिएगा। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करता हूं और करता रहूंगा कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।